जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज tally prime का क्लास नंबर पंद्रह स्टार्ट कर रहे हैं। दोस्तों, अगर आप क्लास नंबर चौदह तक नहीं देखे हैं तो आप playlist में जाइए और वहाँ पे सारे वीडियोस को आप ज़रूर वॉच कीजिए। इससे आपकी tally prime hundred ten percent fully complete होगी। तो हम आज क्लास नंबर पंद्रह में सीखेंगे टैली के एक कंपनी में बना हुआ लेज़र दूसरे कंपनी में कैसे इंपोर्ट करते हैं। मीन्स एक कंपनी से बने हुए लेज़र को कॉपी करके दूसरे कंपनी में कैसे डालेंगे, इसे हम लोग बोलते हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना। तो आइए हम सीखते हैं। सबसे पहले हम दो कंपनी बनाएंगे। तो क्रिएट में जाकर के एक कंपनी हम बनाते हैं यहाँ पे ए के नाम से, स्टेट बिहार, और एक्सेप्ट कर लेते हैं और कंट्रोल ए से सेव करते हैं। एक कंपनी मेरे पास बन गई। दूसरी कंपनी हम कंपनी पे क्लिक करके और क्रिएट ऑप्शन में जाकर के बना रहे हैं एक्स के नाम से, बिहार, और एक्सेप्ट। कंट्रोल ए करते हैं, सेव हो जाता है। दोस्तों, आपको कंपनी बनाने जरूर आता होगा। हमने दो कंपनी ए और एक्स के नाम से बना ली। अब हम ए कंपनी में कुछ लेज़र बनाएंगे। तो ए कंपनी पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ए कंपनी एक्टिव होगा। एक्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ एक्स कंपनी एक्टिव होगा। तो हम ए पे क्लिक करते हैं और क्रिएट ऑप्शन में जाते हैं, लेज़र में जाते हैं और यहाँ पे एक लेज़र बनाते हैं हम सेल के नाम से। अंडर हम इसे डालते हैं सेल्स अकाउंट में, एक्सेप्ट कर लेते हैं। एक लेज़र हम बनाते हैं परचेज के नाम से। परचेज का लेजर अंडर जाएगा परचेज अकाउंट में और इंटर करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। एक लेजर बना लेते हैं बैंक के नाम से, अंडर जाएगा बैंक अकाउंट में और एक्सेप्ट कर लेते हैं। एक लेजर हम बना लेते हैं सैलरी के नाम से, अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में और एक्सेप्ट कर लेते हैं। और लास्ट एक लेजर बना लेते हैं हम रेंट के नाम से, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस और एक्सेप्ट। तो मेरे पास ये चार पांच लेजर हो गए जिसे हम अल्टर में जा कर के और लेजर में जा कर के देख सकते हैं। बैंक, परचेज, रेंट, सैलरी और सेल्स। प्रॉफिट एंड लॉस और कैश का तो रहता ही है यहाँ पे लेजर। तो हम एस्केप से बैक जाते हैं। अब मेरे पास ए नाम के कंपनी में इतने सारे लेजर हो गए। हम चाहते हैं कि इन लेजर को कॉपी करके और एक्स नाम के कंपनी में ले जाएं। तो पहले हम यहाँ चेक कर लेते हैं एक्स नाम के कंपनी को। तो एक्स पे क्लिक करते हैं, अल्टर में चलते हैं और लेजर में चलते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे कोई लेजर नहीं है। तो चलिए हम कॉपी करते हैं, ए पे क्लिक करते हैं। पहले ए नाम के कंपनी को एक्टिव कर लेंगे क्योंकि यहाँ से कॉपी करना है। एक्सपोर्ट बटन पे क्लिक करेंगे, मास्टर्स में जाएंगे, यहाँ से हम कॉन्फ़िगर पे जाएंगे, यहाँ से लेज़र को सेलेक्ट करेंगे क्योंकि लेज़र कॉपी करना है। और यहाँ से आपको मास्टर पे क्लिक करके एक नाम दे देना है, कोई भी नाम दे देते हैं। तो नाम हम दे देते हैं यहाँ पे क्यू, याद रखेंगे क्यू नाम दे दिए, इंटर कर दिए। एस्केप बटन को प्रेस करना है और अब आपको सेंड बटन पे क्लिक करना है। अब ये लेज़र कॉपी हो गए। कॉपी करने के बाद एक्स नाम के कंपनी पे क्लिक करके एक्टिव कर लेना है। अब यहाँ पे करना है इंपोर्ट। हमने एक्सपोर्ट से कॉपी कर लिया, इंपोर्ट से पेस्ट करेंगे तो इंपोर्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, मास्टर्स में जाएंगे और यहाँ पे जो मैंने नाम दिया था क्यू, उस क्यू नाम को हम सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे इग्नोर डुप्लीकेट पे क्लिक करेंगे। मीन्स कि एक्स नाम के कंपनी में जो लेज़र होगा उसे इग्नोर कर देगा और बाद बाकी लेज़र आपको डाल देगा, क्योंकि डबल लेज़र नहीं होते हैं। तो हम इग्नोर डुप्लीकेट पे क्लिक करके इंटर कर देते हैं, डाटा कॉपी हो गए। अब हम एक्स नाम के कंपनी में अगर चल करके देखते हैं, यहाँ पे अल्टर में जा करके लेज़र में, तो यहाँ पे सारे लेज़र आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, मीन्स कॉपी हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरह से एक कंपनी के लेज़र को दूसरे कंपनी में आसानी से आप लेकर के जा सकते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और घर बैठे कंप्यूटर सीखना है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो। Thank you.